आज मेरे ओफिस में पोपर सेल और आते ही कहने लगे कि मैडम मुझे लोन लेना है पर मैं बैंक गया था और बैंक वालों ने साफ मना कर दिया कि आपका सिबिल स्कोर बहुत ही कमजोर है और आपको लोन नहीं सैंक्शन हो सकता और जैसे ही मैंने उनसे कहा कि मुझे सिबिल का प्रिंट आउट दे दीजिये, मैं अपनी C.A. को दिखाऊंगा, क्योंकि मैंने तो आज तक कोई लोन नहीं लिया, तो वो शौक में उन्होंने मुझे प्रिंट आउट दिया, और मैंने देखा तो मैं एक दम हैरान रह गया, कि मेरे नाम से 4-4 लोन दिख रहे हैं सिबल पर, तो ऐसा कैसे और मैं तुरंट भागते हुए आपके पास आ गया, तो ऐसी कहानी क्या आपके साथ भी होई है, तो आएए जानते हैं इस कहानी के बारे में और शुरू करते हैं हमारे इस वीडियो को, इससे पहले इसे लाइक कीजे, शेर कीजे और सब्सक्राइब कीजे, ये भी एक पैन मिस्यूस का केस है, जहां आपके साथ एक लोन फ्रॉड हो सकता है, और इसके लिए आप जैसे आम लोग नहीं, बड़े-बड़े लोग भी इससे सफर कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको ए सब्सक्राइब कीजे, इन सबी सेलेब्रिटीज के केसे में भी इनके साथ लोन फ्रॉड हो चुका है, जहां इनका पैन मिस्यूस होकर के इनके नाम से च्रेडिट कार्ट सैंक्शन हुआ और उसमें डिफॉल्ट हुआ उसके पेमिंट में या फिर लोन लिया गया और उसके पेमिंट में डिफॉल्ट हुआ, तो ऐसे केसिस में आपको क्या करना चाहिए, आर्बिया इसके लिए एक बहुत ही इंपोर्टन सल्यूशन लेकर आया है, जिसकी जानकारी आपको होना बहुत जरूरी है, आप किसी भी सिबिल या आर्बियाई की वेबसाइट पे जा करके अपना सिबिल चेक कर सकते हैं, और देख सकते हैं कि कहीं कोई active loan या कोई history ऐसी तो नहीं दिख रही, जिसके कारण आपका सिबिल डाउन हो और जिसको आपने actual में loan या फिर credit card नहीं लिया हो और वो reflect हो रहा हो आपके सिबिल पर, ये चेक करते ही आपको अगर ऐसा कुछ मि कर सकते हैं, और इस complaint को file करने के बाद आपको एक resolution number या फिर एक ticket number में लेगा, और उस ticket number की दिन से लेके 30 दिन तक अगर आपकी complaint RBI resolve नहीं करती है, तो आपको 100 rupees per day के हिसाब से RBI pay करेगी, तो आप जरूर complaint कीजे अगर आपकी सिबिल आपको आपके नहीं करे हुए कामों के कारण भी खराब या डिग्रेडेट दित्ती है,